OM Namah shivaya दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? एक बार फिर से आप सभी का वार्म वेलकम मेरे चैनल पर। और हमेशा की तरह मैं आप लोगों के लिए जो एनर्जी अपडेट लेकर आई हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी इस मैसेज में। बट सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को ये बताना चाहूँगी कि जो मैसेज मुझे रिसीव हो रहे हैं पास्ट दो तीन दिन से, ठीक है, जो गाइडेंस मुझे रिसीव हो रही है, ये आपके और आपके डीएम दोनों के लिए रहेगी, ठीक है। बिकॉज़ ये जो सिचुएशन चल रही है इस टाइम पर, ये आप दोनों फेस कर रहे हैं, तो ये दो जो गाइडेंस रहेगी और मैसेज ये आप दोनों के लिए रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे हमारी डीएफ्स क्या फील कर रही हैं इन दिनों। लास्ट जो मैंने चैनलिंग डाली थी तो डीएफ्स को बहुत ज़्यादा पर्जिंग हो रही थी बिकॉज ऑफ न्यू मून की एनर्जी थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी। बट अब मैं जो लास्ट दो तीन दिन से देख रही हूँ उसके बाद से जो हमारी डीएफ्स हैं, फेमिनाइंस हैं, बहुत ज़्यादा स्टेबल फील कर रही हैं इन दिनों। उनकी एनर्जीज अब बैलेंस होना स्टार्ट हो रही है। जो बहुत ज़्यादा पर्जिंग की एनर्जी में थी, अब वो उसे रिलीज़ करके खुद को बैलेंस कर लिया है उन्होंने। बट कभी-कभी बीच में आपकी एनर्जी है जो फ्लक्चुएट हो रही है अभी भी। कभी-कभी आप अचानक से लो वाइब्रेशन में जा रहे हो, कभी आप बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में फील कर रहे हो, कभी-कभी बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस वाली फीलिंग आ रही है, बहुत ज़्यादा जॉय वाली फीलिंग आ रही है, और कभी आप बहुत ज़्यादा रो रहे हो, अचानक से आपको रोना आ रहा है बिना वजह, बिना किसी रीज़न के, ठीक है। तो इस तरह की एनर्जीज मैं देख रही हूँ जो हमारी फेमिनाइंस है, एनर्जी फ्लक्चुएट हो रही है उनकी, बट इनर बैलेंस उनका मेंटेन है, बट बीच में जो कभी-कभी आप लोगों की एनर्जी फ्लक्चुएट हो रही है ये उसकी वजह से है जो आप लोग इस तरह के इमोशनल डिसबैलेंस फील कर रहे हैं। इसके साथ ही और एक चीज़ मैं देख रही हूँ कि बहुत सारे विविड ड्रीम्स आ रहे होंगे आप लोगों को इन दिनों में। बहुत ही पुराने पुराने सपने देख रहे हैं आप। सपनों में हो सकता है कुछ लोगों को अपने पास्ट लाइफ्स नज़र आए, ठीक है, पास्ट लाइफ के रिलेशनशिप्स या आपके कार्मिक्स जो हैं उनके साथ आपके रिलेशनशिप्स, इस तरह के बहुत सारे विविड ड्रीम्स आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगी कि ड्रीम्स, जो ड्रीम आपको याद ही नहीं रह रहा है, ठीक है, आपने ड्रीम देखा, आप एस्ट्रल ट्रैवल कर रहे हो ड्रीम में, या फिर आपको याद नहीं है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, थोड़ा बहुत याद है, तो वो ड्रीम इसका मतलब आपकी कोई पास्ट लाइफ से कनेक्टेड सिचुएशन थी जो आपको दिखाई गई है।
और जो ड्रीम आपको याद रह जाता है ना अच्छी तरह, कभी-कभी आपको एक ऐसा ड्रीम होता है जो आपको सुबह उठते एग्जैक्टली याद होता है, तो वो ड्रीम आपके लिए मैसेज होता है यूनिवर्स की तरफ से। हमेशा इस बात को याद रखें, उस ड्रीम को उठकर लिखें और उसे डीकोड करने की कोशिश कीजिए। आपका ड्रीम है, अपनी सिचुएशंस के अकॉर्डिंगली आपको खुद डीकोड करना होता है। कहीं और से पता करके कि इसका क्या मतलब होता है, इसका क्या मतलब होता है, आपके लिए इस चीज़ का कोई मायने नहीं रहेगा। आपका ड्रीम है, आपकी सिचुएशंस के अकॉर्डिंग आया है, आपको यूनिवर्स ने ये पावर दी है कि आप उसको डीकोड खुद कर सकते हैं, तो आप उसे डीकोड कीजिए और समझिए कि यूनिवर्स क्या मैसेज देना चाहते हैं। इसके साथ ही जो मैं फील कर रही हूँ, जो हमारी फेमिनाइन एनर्जी बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली कनेक्टेड फील कर रही हैं इन दिनों, यूनिवर्स के साथ एक बैलेंस बना के चल रही हैं, यूनिवर्सल एनर्जीज के साथ कनेक्टेड फील कर रही हैं, नेचर के साथ कनेक्टेड फील कर रही हैं। ठीक है, आपका क्राउन चक्रा इस टाइम पर एक्टिवेटेड हो रहा होगा, आपको वाइब्रेशन फील हो रही होगी इस टाइम पर अपने क्राउन चक्रा पर, तो बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली कनेक्टेड फील कर रही हैं यूनिवर्स के साथ। और इसके साथ ही जो ओवरऑल मैं देख रही हूँ बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड है हमारी प्यारी फेमिनाइंस इन दिनों, बट एनर्जी फ्लक्चुएशन है वो चलता रहेगा, उसको आपको मेंटेन करना है। ठीक है, खुद को और ज़्यादा अलाइन कीजिए यूनिवर्स की एनर्जी के साथ। और सेकंड चीज़ जो मैं शेयर करना चाहूँगी, हमारे डिवाइन मैस्कुलाइंस। देखिए जो मैस्कुलाइंस है हमारे, इस टाइम पर जो न्यू मून की एनर्जी ने उन पर अफेक्ट डाला है, उनके रूट चक्रा पर ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ है न्यू मून की एनर्जी का। इसी वजह से उनको बहुत ज़्यादा कार्मिक ट्रिगर्स मिल रहे हैं, बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो रहे हैं बहुत से मैस्कुलाइन इन दिनों, बहुत ही ज़्यादा उनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उनकी वर्क फील्ड में, उनके करियर में उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त पुश दिया गया है इस न्यू मून की एनर्जी से उनको, ताकि उनकी अवेकनिंग अच्छे से हो चक-, हो सके। जिस तरह कुछ दिन पहले बहुत सी फेमिनाइंस फील कर रही थी फाइनेंशियल लॉसेज वाली, मैंने एक अपनी चैनलिंग में भी शेयर किया था कि बहुत सी फेमिनाइंस फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स फेस कर रही हैं। उसी तरह अब मैस्कुलाइन है ना, जो उनको इसी तरह से फाइनेंशियल लॉसेज हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, या उनको कार्मिक से ट्रिगर मिल रहे हैं, या बहुत ज़्यादा कर्मा फील्ड में उनको लॉसेज हो रहे हैं इन दिनों, तो वो बहुत ज़्यादा ना फंसे हुए हैं, बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस है इस टाइम पर। तो अगर वो साइलेंस है, ऑलमोस्ट मैस्कुलाइन में देख रही हूँ, आइसोलेट कर लिया उन्होंने खुद को, नहीं बात कर रहे हैं किसी से भी, अपनी फेमिनाइन से भी नहीं बात कर रहे हैं। तो अभी के लिए आप उनको फुल स्पेस दीजिए, छोड़ दीजिए, अपने आप ओवरकम करेंगे। मैंने आपको लास्ट चैनलिंग में भी बताया था, ठीक है। और इसके साथ ही उनके कर्मा बहुत ज़्यादा रिलीज़ हो रहे हैं, फटाफट कर्मा क्लियरिंग चल रही है इस टाइम पर, और उनको भी हो सकता है यूनिवर्स की तरफ से साइंस दिए जा रहे हों, पास्ट लाइफ की कुछ ना कुछ इमेजेस उनको भी दिखाई जा रही हों ड्रीम्स के थ्रू, बट बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव नहीं होते, वो इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते, तो शायद वो इग्नोर भी करते हों। बट मैं जो देख रही हूँ यहाँ पर हो सकता है उनको भी पास्ट लाइफ की कुछ सिचुएशंस दिखाई जा रही हों।
तो इस तरह से आप दोनों की ये एनर्जीज है और इसके साथ एक म्यूचुअल एनर्जी जो मैं आप दोनों में देख रही हूँ। देखिए लव आपकी साइड भी है, आप भी बहुत ज़्यादा प्यार कर रही हैं, बहुत ज़्यादा लव फील कर रही हैं, कोई गुस्सा नहीं है आपके अंदर अपने मैस्कुलाइन के लिए, अब बहुत ज़्यादा प्यार है। और इसी तरह आपके मैस्कुलाइन के अंदर भी लव वाली एनर्जी, लव वाइब्रेशंस, कंपैशन आपके लिए मैं देख रही हूँ। आपके लिए उनके मन में कोई रिग्रेट नहीं है, कोई गुस्सा नहीं है। आइसोलेट किया है अपनी कार्मिक सिचुएशंस की वजह से, आपसे प्यार वैसे का वैसा ही है। बट एक जो दोनों के बीच में मैं देख रही हूँ एक इशू आ रहा है, ईगो का इशू। और ये ईगो जो बैटल चल रही है आप दोनों के बीच में, दोनों तरफ प्यार है लेकिन बीच में ईगो आ रही है, इसीलिए दोनों तरफ से आप लोग अपने आप को होल्ड बैक करके बैठे हैं अपनी अपनी फीलिंग्स को इन दिनों। और इस ईगो का एक मैं स्टोरी भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, ये मुझे Channelled मैसेज भी है एक तरह से। मैं दो तीन दिन से मैं देख रही हूँ, मुझे हर जगह पर जलंधर और महादेव, आपने शायद शिव पुराण में पढ़ा होगा या कोई सीरियल में देखा होगा महादेव वगैरह में, जलंधर और महादेव का युद्ध हुआ था एक, जलंधर और महादेव का एक युद्ध हुआ था। जलंधर जो है महादेव का ही अंश है। मैं आप लोगों के साथ एक ब्रीफ में छोटी सी एक स्टोरी शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ आए कि किस तरह से ईगो आपको बिल्कुल ही डाउन कर देती है, आपको ख़त्म कर देती है। जो जलंधर था वो महादेव जी का ही अंश था, ठीक है। महादेव के तेज से निकला था, महादेव जी ने अपना तेज समुद्र में फेंक दिया था, तो वहाँ से वो जलंधर की उत्पत्ति हुई थी। अब जो महादेव का अंश है ऑब्वियसली वो पावरफुल तो होगा ही, तो वो जलंधर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था, बहुत ज़्यादा पावरफुल था। देवों के ऊपर उसने अटैक करना स्टार्ट किया, धीरे धीरे करके सभी देवलोक को अपने अंडर करना स्टार्ट कर दिया था उसने। बट एक जब उसने कोशिश की माँ पार्वती को उन पर बुरी नज़र रखी और उनको अपनी पत्नी बनाने की कोशिश की उसने, ठीक है, उन पर नज़र रखी तो महादेव के साथ युद्ध हुआ था जलंधर का। और एक महादेव ही थे जो जलंधर को ख़त्म कर सकते थे because उनका अंश था। बट जलंधर इतना पावरफुल था कि महादेव अकेले भी उनको ख़त्म नहीं कर सकते थे। ईगो थी, जलंधर थी जो महादेव की ईगो साइड थी जो उन्होंने निकाल कर फेंक दी थी। तो अब आपको ये समझना है कि वो जो जलंधर था वो एक ईगो सेल्फ है यहाँ पर, और महादेव उसका अंत तभी कर पाए थे जब माँ आदिशक्ति ने उनका साथ दिया था। दोनों ने मिलकर ही उसका अंत किया था।
ठीक है दोस्तों, I hope आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे होंगे क्या डीप लेवल पे मैं इसको समझाना चाह रही हूँ आप लोगों को। महादेव उसका अंत तभी कर पाए, उस ईगो साइड का अंत तभी कर पाए जब माँ आदिशक्ति ने उनका साथ दिया। तो अब आप लोगों के लिए ये गाइडेंस है गाइस, ईगो साइड को रिलीज कीजिए अपनी अपनी। फेमिनाइंस, आपको भी अपने तरफ ध्यान देना है कि कहाँ पर आप ईगो दिखा रही हैं इस टाइम पर, और यही मिरर आपके पार्टनर कर रहे हैं। अपनी पर्सनल लाइफ में अगर कहीं आप ईगो दिखा रही हैं अपने ही कार्मिक्स के साथ, क्योंकि यहाँ मैं देख रही हूँ बहुत सी फेमिनाइन कार्मिक्स के बारे में ओवर थिंकिंग कर रही हैं, जो उनकी लाइफ से चले भी गए थे वो कार्मिक्स अब उनके दिमाग पर छाए हुए हैं, वो उन्हीं को सोच सोच कर ईगो में आ रही हैं या उनके साथ ईगोइस्टिक बिहेव कर रही हैं। तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि आप कहाँ ईगो दिखा रहे हैं। अपनी इस ईगो पर काम कीजिए, ईगो साइड को रिलीज़ कीजिए। साथ ही साथ आपके पर्सन की भी ईगो साइड पर अपने आप काम होगा यूनिवर्स की तरफ से, वो भी रिलीज़ होती जाएगी। बट आप लोगों को मैं इसलिए गाइडेंस दे रही हूँ because आप लोग स्पिरिचुअल हैं, इस चीज़ को समझती हैं, ठीक है, मैस्कुलाइन इन चीज़ों को नहीं समझते हैं। तो आपको यहाँ पर अपने आप पर काम करना है, खुद को टाइम दीजिए, देखिए कहाँ पर आपकी ईगो आप दिखा रहे हैं अपनी लाइफ की कौन सी साइड में, या आपकी कौन सी ऐसी शेडो साइड्स हैं जो आपको अभी रिलीज़ करनी बाकी हैं। ध्यान दीजिए इन चीज़ों पर, ठीक है। I hope आप लोग समझ पाए होंगे। मेरा एक डीप मैसेज भी है इसमें, इस गाइडेंस में, तो आप उसे ध्यान से समझिए और इस पर काम कीजिए, बहुत जल्द आपको इसके रिजल्ट्स भी मिलेंगे। और एक सॉन्ग है, चैनल सॉन्ग है, जो मुझे फील हुआ, जो हमारे मैस्कुलाइंस अपने फेमिनाइंस के लिए बहुत लव फील करते हैं, सब कुछ फील करते हैं, बट कहीं ना कहीं वो वो जानते हैं उनकी फेमिनाइंस भी उनसे बहुत प्यार करती हैं, बट कहीं ना कहीं वो उसको हाइड करके बैठे हैं, एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी तरह का एक Channelled song है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप लोग ज़रूर सुनिएगा। और I hope आप लोगों से एनर्जी अपडेट रेजोनेट करेगा, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। Thank you so much, God bless you all, love you all.